जी हाँ स्टूडेंट, आपने सही देखा है, power grid corporation of India की ओर से यहाँ पर अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकली हुई है। तो डिप्लोमा, डिग्री, आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। आपको बिना एग्ज़ाम के, नो एग्ज़ाम से आपको यहाँ पे जॉब जो है मिलने वाली है। कैसे मिलेगी, क्या प्रोसीजर रहेगा, एप्लीकेशन प्रोसीजर की हम बात करते हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, लास्ट डेट की अगर हम बात करें वो भी इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। तो पावर ग्रिड की ओर से यहाँ पे वैकेंसी जो है निकाली गई है महारत्ना कंपनी जो है उसके अंडर। तो यहाँ पर हम वैकेंसी की बात करते हैं कि कौन-कौन से रीजन के लिए निकली हुई है। तो यहाँ पे बहुत सारे रीजन हैं। अगर आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं तो फरीदाबाद के लिए निकली, जम्मू, लखनऊ, पटना, कोलकाता, शिलोंग, इन सभी के लिए वैकेंसी जो है यहाँ पर निकली हुई है। तो सभी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि जहाँ पर वैकेंसी निकलती है आप उसी रीजन में अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर नॉर्थन रीजन जो है कौन-कौन से नॉर्थन में अप्लाई कर सकता है, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड वाले अप्लाई कर सकते हैं। जम्मू रीजन की बात करें, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, हिमाचल वाले यहाँ पे नॉर्थन रीजन सेकंड में अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो इस तरह से सारे ही स्टेट वाले जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर हम अप्लाई की बात करें कि कैसे आपको अप्लाई करना है, तो आपको जो अप्लाई करना है इनकी वेबसाइट पर सबसे पहले रजिस्टर्ड करना है। जो वेबसाइट है वो ये वाली वेबसाइट है, या फिर आप ये वाली वेबसाइट पर जाकर रजिस्टर्ड कर सकते हैं। अगर डेट की बात करें तो हम इक्कीस सात इक्कीस से अप्लाई कर सकते हैं और बीस आठ तक, यानी कि कल से आप अप्लाई कर सकते हैं। इक्कीस सात इक्कीस से आप से लेकर बीस आठ इक्कीस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। एक महीने का टाइम आपके पास। अगर हम योग्यता की बात करें तो ये अप्रेंटिसशिप क्वालिफिकेशन पर वेरियस ट्रेड के लिए यहाँ पे देखिए कि कौन-कौन से ट्रेड वाला अप्लाई कर सकता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए आईटीआई इलेक्ट्रिकल में होनी चाहिए, तो इसके लिए आपका फुल टाइम कोर्स का आईटीआई होना चाहिए। ग्यारह हज़ार रुपये आपको महीने का मिलेगा। डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल की बात करें तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, बारह हज़ार रुपये मिलेगा। डिप्लोमा सिविल जो है तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, सिविल में बारह हज़ार रुपये आपको मिलेगा। ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल की बात करें तो इसमें आपके पास चार साल की डिग्री कोर्स होना चाहिए, B B tech B S C electrical में होना चाहिए, पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा। ऐसे ही सिविल के लिए भी चार साल का पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए भी चार साल का पंद्रह हज़ार रुपये आपको मिलेगा। कंप्यूटर में भी चार साल का कोर्स आपके पास होना चाहिए, पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा। एंड एच आर भी आपको यहाँ पे उसको भी पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा। तो ये थोड़ी बहुत वैकेंसी थी।
उसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसीजर है वो आपको फॉलो करने पड़ेंगे, तभी आप योग्य माने जाएंगे। तो जो कंडीशन यहाँ पे लगाई है इन्होंने, वो कंडीशन जो आपका फाइनल ईयर है उसको कंप्लीट किए हुए जो इनकी लास्ट डेट है वहाँ तक सिर्फ दो साल ही होए हुए होने चाहिए, तभी आप अप्लाई कीजिए। एंड अगर आप फाइनल एग्जामिनेशन का वेट कर रहे हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। आपकी एज जो है अठारह साल तक नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप कहीं और जगह अप्रेंटिस की ट्रेनिंग कर रहे हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है एक साल से ज़्यादा तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये कंडीशन आपको फॉलो करनी पड़ेगी। सिलेक्शन प्रोसेस तो मैंने आपको बता दिया, आपकी जो डॉक्यूमेंटेशन है उसके बेस पर ही आपकी सिलेक्शन होगी। तो जितने भी आपके पास सर्टिफिकेट है, डॉक्यूमेंट है, उसको आप अप्लाई कर सकते हैं कि मेरे पास ये भी है, एक साल से कम का एक्सपीरियंस है, ऐसा ऐसा आप शो कर सकते हैं। जैसे कि आप लैंडलेस है तो वो भी लगा दीजिए, I I I R D P या फिर बी पी एल में है तो उसको भी लगा दीजिए, किसी कैटेगरी में है तो आप उसको भी लगा दीजिए, तभी आपके नंबर जो है ज़्यादा बनेंगे, आपकी सिलेक्शन के चांसेस जो है वो भी ज़्यादा बन जाएंगे। तो ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको जॉब से रिलेटेड सारी नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू फ्रेंड ये वीडियो देखने के लिए।